नमस्ते साथियों, क्या आपने कभी सोचा है कि कई बार जब हम बातचीत करते हैं दूसरों के साथ तो हमारी उनसे अनबन हो जाती है, कभी झगड़ा हो जाता है, या फिर कई बार हम जो बात कहना चाहते हैं लेकिन तरीका सही ना होने की वजह से वो बात दूसरों तक पहुँच ही नहीं पाती। ऐसा अक्सर होता है। तो आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि ऐसा क्यों होता है और इससे उभरने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो आज जो तरकीब मैं आपके सामने रखूँगा इसे कहते हैं Paralanguage. क्या है ये Paralanguage और कैसे इस्तेमाल होता है इसका कम्युनिकेशन में, इसे आज बेहतर समझने की कोशिश करेंगे। तो आम भाषा में अगर कहा जाए तो Paralanguage का मतलब है बातचीत का तौर तरीका। देखिए दोस्तों, अक्सर जब हम लोगों से बातचीत करते हैं तो हम ये तो सुनिश्चित कर लेते हैं कि हमारी बातें सही हों, संपूर्ण हों और आसान शब्दों का प्रयोग हो, लेकिन इनके अलावा भी ये भी मायने रखता है कि आपका बातचीत करने का ढंग कैसा है, तौर तरीका कैसा है, और उसी को अंग्रेजी में कहते हैं Paralanguage. तो इस Paralanguage के वैसे तो विभिन्न अंग होते हैं, लेकिन आज मैं आपके समक्ष पाँच ऐसी चीजें रखना चाहूँगा जिसका अगर आप बखूबी इस्तेमाल करें तो आप सटीक कम्युनिकेशन यानी बहुत ही बेहतर तरीके से अपनी बात सामने वाले को बता पाएँगे। तो कौन से ये पाँच चीजें? सबसे पहली चीज जो इसमें आती है उसे कहते हैं emphasis. Emphasis का मतलब होता है शब्दों पर जोर देना। देखिए, मान लीजिए अगर आप किसी से बात कहते हैं कि ये मीटिंग आपके लिए जरूरी है, हम्म? अगर आप ये बात किसी के सामने रखेंगे तो किस तरह रखेंगे? भाई ये मीटिंग मेरे लिए जरूरी है। अब ये जो आपने बात कही बिल्कुल आम तरीके से कही, यहाँ पर किसी शब्द पर कोई जोर या प्रभाव नहीं था, तो इसको सही तरीका होगा कहने का कि भाई ये मीटिंग मेरे लिए जरूरी है। तो यहाँ पर क्या हुआ, आपने मेरे लिए और जरूरी है इस पर थोड़ा जोर डाला। अब इसकी वजह से सामने वाले को पता चलेगा कि ये बात आपके लिए वाकई में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो सही शब्दों पर प्रभाव डालने से, जोर डालने से सामने वाले को आपकी बातें बेहतर समझ में आएँगी और आपके वार्तालाप में उसका सकारात्मक असर आपको नजर आएगा। दूसरी चीज जो आपके लिए बेहद जरूरी है और जिसकी वजह से कई बार झगड़े भी होते हैं, उसे कहते हैं tonality. Tonality का मतलब है कि हमारी वाणी किस तरह से है। कई लोग ऐसे होते हैं जो बातचीत करते वक्त बहुत ही भारी भरकम वाणी का इस्तेमाल करते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर आप किसी मीटिंग में हैं और किसी की कही गई बात से सहमत नहीं है और आपने कुछ इस तरह कहा, नहीं नहीं भाई आपने जो कहा मैं इससे सहमत नहीं हूं। हो सकता है ऐसा कहने पर उस व्यक्ति का आपकी तरफ देखने का नजरिया जो है वो हमेशा के लिए बदल जाए, उसे लगे कि आप उसकी हर बात काटते हैं या फिर उससे कभी सहमत नहीं होते। इससे झगड़े भी हो सकते हैं। तो इसको कहने का सही तरीका क्या होगा? सही वाणी का इस्तेमाल करते हुए आप कुछ इस तरह कह सकते हैं, देखिए भाई आपने जो कहा मैं समझ रहा हूं, लेकिन मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूं इस पर। अभी आपने ये जताया कि आप सहमत नहीं हैं, लेकिन जो आपका कहने का तरीका था, अंदाज़ बयां जिसको हम कहते हैं, वो काफ़ी कारगर था। और इसीलिए कहते वक्त अपनी बात को सही वाणी में प्रस्तुत करना बहुत ज़रूरी है। कहते हैं कि अगर आपकी वाणी अच्छी हो तो आप पूरी दुनिया जीत सकते हैं। तो मधुरता के साथ की गई बात, कड़वी बात भी अगर हो तो वो सामने वाला उसे ग्रहण कर लेता है। तीसरी महत्वपूर्ण चीज़ है आवाज़, यानी volume. कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत धीमी आवाज़ में बात करते हैं, खास तौर पे जब हम किसी क्लाइंट के साथ बातचीत कर रहे हैं या फिर मान लीजिए अपने बॉस के साथ बातचीत कर रहे हैं या फिर किसी मीटिंग के दौरान। तो ये सुनिश्चित कीजिएगा कि जब भी आप बात करना शुरू करें, एक बार सामने वालों से पूछ लें कि क्या आपकी आवाज़ उन तक पहुँच रही है या नहीं पहुँच रही है। उसके हिसाब से आप अपने अंदर थोड़ा बदलाव कर सकते हैं, अपनी आवाज़ को थोड़ा ऊँचा रख सकते हैं। खास तौर पे जब आप किसी कॉन्फ्रेंस कॉल में हैं या फिर मान लीजिए आप टेलीफोन पर बात कर रहे हैं, तब बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपकी आवाज़ सही तरीके से सामने वाले तक पहुँचे। अब कुछ लोग इसके विपरीत भी होते हैं, उनकी आवाज़ इतनी जोरदार होती है कि जैसे ही वो बात करना शुरू करते हैं, सामने वाला थोड़ा सहम सा जाते हैं, सुनिए मैं जो आपसे कहने जा रहा हूँ, है ना। इतनी अगर भारी भरकम आवाज़ के साथ आप बातचीत करना शुरू करेंगे तो सामने वाला थोड़ा हिल जाएँगे। तो ये जरूर सुनिश्चित कीजिएगा कि आपकी जो भी आवाज़ है वो ना बहुत ज्यादा है और ना बहुत कम। मध्यम आवाज़ में अगर आप बात करेंगे तो सामने वाले को समझने में और सुनने में तकलीफ नहीं होगी। चौथी चीज जो हमारे लिए काफी जरूरत की है यहाँ पर, वो है गति। अब गति से क्या मतलब है? गति का मतलब है किस गति से आप बातचीत करते हैं। अब कुछ लोगों को लगता है कि जितनी जल्दी वो बातचीत करेंगे उतना बेहतर होगा, क्योंकि उससे वो सामने वाले पर प्रभाव डाल सकेंगे, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। हमें अक्सर लगता है कि अगर हम बहुत तेज बात करें, गति से बात करें, तो सामने वाले पर एक सकारात्मक छाप छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर सामने वाला आपकी बात समझ ही नहीं पाया तो फिर क्या फायदा। तो जब आप बात करें, ये भी तय कर लें कि आपकी गति क्या होनी चाहिए। अक्सर जब हम बोलते हैं तो बहुत तेज बोलते हैं, जिसकी वजह से या तो हम शब्दों को खा जाते हैं या फिर सामने वाला उन्हें सुन नहीं पाता, समझ नहीं पाता। तो जैसे volume यानी आवाज के संबंध में हमने कहा था कि ना ज्यादा ऊँचा ना बहुत कम, उसी तरह से गति के तौर पे भी आपको ध्यान में रखना है, ना बहुत तेज ना बहुत धीमे। मध्यम गति से अगर आप अपनी बात को सामने रखेंगे तो सामने वाले को बहुत आसानी के साथ आपकी बातें समझ में आएँगी। अब इसके साथ एक और चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब आप किसी विदेशी व्यक्ति से बात करें जिन्हें हमारी अंग्रेजी समझ नहीं आती, तो उस वक्त मध्यम से भी थोड़ा धीमे अगर हम बात करें तो और बेहतर होगा, क्योंकि हमारी बात वो आराम से समझ पाएँगे। तो ये छोटी-छोटी चीजें हैं जिनको इस्तेमाल करते हुए आप अपनी बात सही तरीके से रख पाएँगे। और पांचवी और सबसे अहम चीज जिसको अक्सर हम नजरअंदाज करते हैं वो है रुकावट। जी, रुकावट का मतलब ये नहीं है कि आप बात करना बंद कर दें, इसका मतलब है कि कुछ पल के लिए आप अपने आप को रोक लें, जिसको हम कहते हैं पॉज। अब ये पॉज क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब आप बात करते करते रुकते हैं तो आप दूसरों का ध्यान आकर्षित करते हैं। बातचीत के दौरान बहुत ज़रूरी है कि ज़रूरत पड़ने पर आप रुकें। रुक कर कही गई बात लोग ध्यान से सुनते हैं और इसीलिए जब कभी आप कुछ कहना चाहें जो बहुत ज़रूरी हो सामने वाले के लिए, तो एक थोड़े से अंतराल के लिए रुक जाइए। तो दोस्तों, आज मैं जो आपसे कहने जा रहा हूँ वो बात बहुत ज़रूरी है और उसके बाद अपनी बात रखिएगा। तो जैसे ही आप एक हल्के से पल के लिए रुकेंगे, लोग आपकी तरफ़ आकर्षित होंगे, उसके बाद कही गई बात उनके दिमाग में फिट बैठ जाएगी। तो ये पाँच चीजें हैं दोस्तों, इनका अगर आप भरपूर इस्तेमाल करें तो फिर आपके वार्तालाप में आप बहुत बेहतर सुधार देख पाएँगे। कौन सी है पाँच चीजें? सबसे पहले emphasis. Emphasis का मतलब होता है सही शब्द पर जोर देना। दूसरी चीज tonality, यानी आपकी वाणी, जितनी मधुरता आपकी वाणी में हो उतनी आपकी बात जल्दी बन जाएगी। तीसरी चीज volume, यानी आपकी आवाज ना बहुत ज्यादा ना बहुत कम। उसी तरह से स्पीड यानी गति, ना बहुत तेज ना बहुत धीमे। और आखिरी चीज वो है पॉज, अपनी बातों में बीच बीच में थोड़ी सी रुकावट लेना ताकि सामने वाले को आपकी बात समझ आए। इन पाँच चीजों का बेहतर इस्तेमाल करते हुए आप कहीं पर भी अपनी बाजी जीत सकते हैं। तो जरा इनका इस्तेमाल कीजिए और फिर मुझे बताइए कि इससे आपको आपकी भाषा में, आपके वार्तालाप में क्या सुधार नजर आया। मुझे पूरा यकीन है इससे आपको भरपूर लाभ मिलेगा। तो फिर देर किस बात की, इस्तेमाल कीजिए और अपनी बात मुझ तक जरूर पहुंचाइएगा। धन्यवाद।